ओके सो गाइस, अगर आप Vivo V27 और Oppo Reno 8T को लेकर कंफ्यूजन में हो कि आप लोगों को कौन सा स्मार्टफोन बाय करना चाहिए, कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट है, तो गाइस आज के इस वीडियो को देख लेना, क्योंकि मैंने इन दोनों स्मार्टफोन को एक्सपीरियंस किया है, दोनों स्मार्टफोन को यूज़ किया है गाइस। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि आपके लिए इन दोनों स्मार्टफोन में से बेस्ट स्मार्टफोन कौन सा होगा, आपको कौन सा स्मार्टफोन बाय करना चाहिए। तो चलिए इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है प्रतीक, आप सभी देख रहे हैं Tech Tok. गाइस आज के इस वीडियो में हम दोनों स्मार्टफोन के फीचर्स के ऊपर बात नहीं करने वाले हैं। फीचर तो मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, वहां पे आप फीचर देख लीजिएगा कि दोनों स्मार्टफोन में क्या-क्या फीचर दिए गए हैं, Display, Camera, Battery, क्या-क्या फीचर दिए गए हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के Processor के बारे में गाइस, क्योंकि किसी भी स्मार्टफोन का सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होता है उस स्मार्टफोन का Processor. तो अगर आपका Processor के ऊपर से कंफ्यूजन क्लियर हो गया तो आप डिसाइड कर पाओगे कि कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट होगा, Vivo V27 या Oppo Reno 8T guys. तो यहाँ पे देखिए Oppo Reno 8T में हमें देखने को मिलता है Snapdragon 695 का Processor, जो कि आज से दो साल पुराना Processor है। ये Processor इंडिया के अंदर आया था 27 अक्टूबर 2021 को गाइस। वहीं पे Vivo V27 के अंदर जो Processor देखने को मिलता है MediaTek Dimensity 7200 का Processor देखने को मिलता है, जो कि अभी फिलहाल लॉन्च हुआ है सोलह फरवरी 2023 को गाइस, मतलब एक डेढ़ महीना हो रहा है। देखिए गाइस, जब Processor बनाया जाता है तो उसे एक नाम दे दिया जाता है कि Snapdragon 695 है, MediaTek 7200 है। लेकिन गाइस Processor में जो इंपॉर्टेंट चीज़ होता है वो होता है एनएम। कितने एनएम का Processor है, 6 एनएम का Processor है, 4 एनएम का Processor है, 5 एनएम का Processor है। अब यहाँ पे बहुत से लोगों को कंफ्यूजन क्रिएट होगा, ये एनएम क्या होता है। देखिए जब Processor को बनाया जाता है तो उसमें बहुत ही छोटे-छोटे ट्रांजिस्टर लगाए जाते हैं। तो यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर और दूसरे ट्रांजिस्टर के बीच में जो दूरी होती है गाइस उसे हम कहते हैं नैनोमीटर। अब मान लीजिए कोई Processor बनाया जा रहा है, वहां पे एक ट्रांजिस्टर और दूसरे ट्रांजिस्टर के बीच की जो दूरी है गाइस वो है 4 एनएम। तो वहां पे उस Processor को कहेंगे कि Snapdragon 695 Processor है, 4 एनएम Processor है गाइस। और यहाँ पे एक बात याद रखना, ये एनएम जितना ही कम रहेगा उतना ज़्यादा आपका Processor काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करेगा। अगर यहाँ पे एक Processor 4 एनएम का है और वहीं पे दूसरा Processor 2 एनएम का है गाइस, तो यहाँ पे 2 एनएम Processor काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करेगा, वो Processor काफ़ी बेस्ट होगा। तो गाइस यहाँ पे उम्मीद करता हूँ आप एनएम और Processor समझ गए होंगे। अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन में से बेस्ट Processor हमें कौन सा देखने को मिलता है। Oppo Reno 8T में हमें देखने को मिलता है Snapdragon 695 का Processor, जो कि 6 एनएम Processor के साथ में आता है। वहीं पे हमें Vivo V27 के अंदर देखने को मिलता है MediaTek Dimensity 7200 का Processor, जो कि 4nm processor के साथ आता है। तो यहाँ पे दोनों स्मार्टफोन के Processor को अगर कंपेयर करें तो यहाँ पे Vivo V27 का Processor काफ़ी तगड़ा है गाइस, क्योंकि इसमें 4nm का Processor है। वहीं पे Oppo Reno 8T में हमें 6nm का Processor देखने को मिल रहा है। इसी के साथ प्राइस भी ध्यान में रखना, Oppo Reno 8T का प्राइस है तीस हज़ार रुपये और Vivo V27 का प्राइस है तीन हज़ार रुपये ज़्यादा है, तैंतीस हज़ार रुपये। लेकिन एक बात याद रखना कि अगर आप स्मार्टफोन खरीदने जा रहे हो, एक ही बार आप स्मार्टफोन खरीदोगे, बार बार तो आपको खरीदना नहीं है, तो आप तीन हज़ार रुपये ज़्यादा देकर मेरा जो ओपिनियन है गाइस, आप Vivo V27 को बाय कीजिए, क्योंकि यहाँ पे अगर आप Vivo V27 को बाय करते हैं तो इसके अंदर आप हैवी गेमिंग भी कर सकते हैं। पाँच छः घंटा सात घंटा कंटिन्यू गेमिंग करोगे ना तभी भी आपको कोई फ़र्क यहाँ पे देखने को नहीं मिलने वाला है। गेम काफ़ी स्मूथ चलेगा, लैग नहीं करेगा। और वहीं पे Oppo Reno 8T को बाय करते हो गाइस, और वहाँ पे पाँच छः घंटा अगर आप गेमिंग करते हो तो वहाँ पे आपको लैगनेस बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि Oppo Reno 8T के अंदर आज से दो साल पुराना Processor इनबिल्ड किया गया है। यहाँ पे जब पहले Processor बनाए जाते थे गाइस और आज की डेट में जो Processor बनाए जाते हैं उनके अंदर ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। आज के डेट में जो Processor बनाए जाते हैं वो काफ़ी एडवांस लेवल के होते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूँगा Vivo V27 को बाय कीजिए, क्योंकि इस स्मार्टफोन के अंदर MediaTek Dimensity 7200 का Processor दिया गया है और 4nm Processor है गाइस। तो एक बार आप स्मार्टफोन बाय कर रहे हो तो यही स्मार्टफोन बाय कीजिए। बाकी जो Display है गाइस, दोनों में कर्व्ड Display देखने को मिलता है। जो हमें Display के साथ एक्सपीरियंस है गाइस वो सेम देखने को मिल जाता है। कर्व्ड Display दिया गया है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। यहाँ पे Vivo V27 के अंदर छियालीस सौ एम एच की Battery दी गई है, वहीं पे Oppo Reno 8T के अंदर हमें अड़तालीस सौ एम एच की Battery दी गई है। दोनों स्मार्टफोन 67 वाट के चार्जर के साथ में आते हैं। यहाँ पे फीचर आपको काफ़ी सेम देखने को मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे ज़मीन और आसमान में फ़र्क है गाइस। तो यहाँ है Processor का, Processor काफ़ी अलग है दोनों स्मार्टफोन में। यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप Vivo V27 बाय कीजिए, क्योंकि Processor काफ़ी तगड़ा दिया गया है। जिस स्मार्टफोन का Processor काफ़ी तगड़ा होगा गाइस, वो स्मार्टफोन ना ही लैग करेगा ना ही हैंग करेगा, आप बिंदास यूज़ कर सकते हो। सो गाइस फाइनली यही थी एक छोटी सी वीडियो इन दोनों स्मार्टफोन के ऊपर। उम्मीद करता हूँ आपका कंफ्यूजन क्लियर हुआ होगा गाइस। अगर क्लियर हुआ है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ। मैं आप लोगों से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।